गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे कि बीज बनने के क्या फ़ायदे होते हैं। फर्स्ट पॉइंट है पेरिनेशन। इसका मीनिंग क्या होता है कि एक सीजन जो कि फेवरेबल होता है उस सीजन से नेक्स्ट टाइम तक उसी सीड के लिए फेवरेबल सीजन आने तक अपने आप को सर्वाइव रख पाना, उसे हम क्या बोलते हैं? पेरिनेशन। यानी कि जैसे मान लो किसी प्लांट का, किसी सीड का जो है उगने का टाइम है जैन से लेके मार्च के बीच में, यानी जैन में उसको लगा, लगाते हैं और मार्च में काटते हैं। उसके बाद अप्रैल से लेके दिसंबर तक का टाइम कैसा उस सीड के लिए अनफेवरेबल है, यानी कि उस टाइम वो सीड जो है अपने आप को ग्रो नहीं कर पाएगा। तो जब दोबारा जनवरी आएगी उस टाइम तक अपने आप को जिंदा रख पाना, यानी कि जो कंडीशन इस प्लांट के लिए फेवरेबल नहीं है उस टाइम पे उस प्लांट को किसी ना किसी फॉर्म में, एटलीस्ट सीड की फॉर्म में ही जिंदा रख पाना, उसे हम क्या बोलते हैं? पेरिनेशन। तो seed has a dormant embryo. हमने कल पढ़ा था कि सीड में क्या होता है, एम्ब्रियो होता है डेवलप, ठीक है। तो एम्ब्रियो कैसा होता है? डोरमेंट, यानी कि जो कि अनफेवरेबल कंडीशन में अपने आप को सर्वाइव रख पाए, उसे हम क्या बोलते हैं? डोरमेंट। तो सीड के पास क्या है? डोरमेंट एम्ब्रियो है, और बाहर क्या है? सीड कोट कैसी होती है? टफ, हार्ड होती है और इम्परमेबल, जो अपने अंदर से किसी भी चीज को पास ना होने दे, उसे हम क्या बोलते हैं? Impermeable. It is therefore best suited to, to pass through the unfavourable season, यानी कि एक प्लांट का सेकेंड, uh, किसी नेक्स्ट सीजन आने तक जो कंडीशन है अनफेवरेबल, उसको सर, उस टाइम पे सर्वाइव रहने के लिए सीड एक बेस्ट क्या है, जरिया है कि सीड की फॉर्म में एक प्लांट जो है जब कंडीशन सूटेबल नहीं है, फेवरेबल नहीं है, तो उस टाइम पर भी जो सीड अपने आप को जिंदा रख पा रहा है सीड की फॉर्म में। देन सेकंड है dispersal. Seeds are small, seed छोटे छोटे होते हैं, लाइट इन वेट, हल्के होते हैं, टफ होते हैं, टफ प्रोपेगुल। प्रोपेगुल क्यों बोला? बिकॉज प्रोपेगुल क्या होते हैं, जैसे हमने पढ़ा था कि इन द वेजिटेटिव प्रोपेगेशन के अंदर कि फ्लावर को छोड़ किसी और पार्ट से, रूट स्टेम लीफ से एक न्यू प्लांट का बनना, तो वो सब क्या थे? रूट स्टेम लीफ हैं, वेजिटेटिव प्रोपेग्यूल्स हैं, ठीक है। यानी कि जिस पार्ट से हम न्यू प्लांट ग्रो कर पाते हैं वो क्या प्रोपेग्यूल हो गया। तो सीड भी क्या है, एक प्रोपेग्यूल है, बिकॉज सीड को हम उगाने के बाद क्या कर पाते हैं, प्लांट बना पाते हैं, तो वो प्रोपेग्यूल है और टफ प्रोपेग्यूल है, हार्ड कवरिंग इसके बाहर एक, which can be easily disperse to long distance, because ये हार्ड होता है, लाइट इन वेट है, छोटा है, तो हम सीड को जो है एक प्लेस से सेकेंड प्लेस तक इजीली भेज पाएंगे। Then third point, delayed germination. इसका मीनिंग क्या होता है? Seed can remain dormant for months and years. Seed जो है डोरमेंट स्टेज में, जिस स्टेज में वो, जिस स्टेज में उग ना पाए सीड, तो उस स्टेज में जो है कई महीनों तक और कई सालों तक रह सकता है सीड बिना उगे और जिंदा फिर भी। Because of it edible seed can be stored for later use. तो हम इस वजह से क्या कर पाते हैं, जो सीड्स एडिबल हैं, जो खाने योग्य सीड है हमारे, जैसे कि राइस है, चावल है, गेहूं है, ये सब क्या हमारे लिए एडिबल सीड जिन्हें हम खाते भी हैं और सीड भी हैं वो, तो हम उनको क्या, क्या कर पाते हैं, बाद में यूज करने के लिए उनको स्टोर कर पाते हैं।
ताकि मान लो अगर हमें एक बार हम राइस उगाया, फिर राइस हमने काटा, राइस को हमने स्टोर कर लिया अपने पास, ग्रेन्स को, दानों को स्टोर कर लिया हमने, तो हमें तीन चार साल बाद अगर हमें राइस के सीड चाहिए होंगे तो वो सीड जो हमने तीन साल चार साल पहले उगाए थे हमने, उनको दोबारा से हम लगा सकते हैं हमारे फील्ड के अंदर। तो हम क्या कर पा रहे हैं, एडिबल सीड को कई सालों तक जो है लेटर यूज के लिए रख पाते हैं। The seed germinate only under the favourable condition. जिस टाइम पर इन्वायरमेंट कंडीशन ठीक होती हैं, यानी कि आसपास का टेम्परेचर है, सॉइल के अंदर कितना वाटर है, कैसे टाइप, किस टाइप के सॉइल चाहिए हमें, वहाँ पर कैसा वातावरण है, कैसा मॉइस्चर है वहाँ पर, जब तो सारी कंडीशन ठीक ठाक होती हैं तभी क्या होगा, सीड जर्मिनेट कर पाएगा, सीड के अंदर से रूट और स्टेम निकल पाएँगे जिस टाइम पर कंडीशन क्या है, फेवरेबल है। अब सीड की स्ट्रक्चर क्या होती है और सीड कैसे जर्मिनेट करता है। सीड बेसिकली है क्या, is a ripened ovule. कल हमने पढ़ा था कि ओव्यूल से क्या बनता है, सीड बनता है। तो सीड है क्या बेसिकली, पकी, पका हुआ ओव्यूल होता है seed. Having a dormant embryo, अंदर क्या है, एक ऐसा एम्ब्रियो जो कि अंडर the unfavourable condition जो है सर्वाइव कर पाता है, डोरमेंट एम्ब्रियो है। And food reserve for the subsequent development of embryo into a plantlet. और क्या होता है इसके अंदर, उसके अंदर फूड रिजर्व रहता है, छुपा हुआ रहता है फूड, मतलब कि स्टोर है किस फॉर्म, किस लिए, जब एम्ब्रियो डेवलप होता है उसके लिए। जब एम्ब्रियो से प्लांटलेट बनेगी, जब एम्ब्रियो से छोटा सा प्लांट बनेगा तो उस डेवलपमेंट के लिए सीड के अंदर क्या है, फूड रिजर्व है, भरा हुआ है। It is covered by one और टू सीड कोट। सीड के बाहर क्या होती हैं, एक या दो सीड कोट होती हैं, बाहर सीड की कवरिंग होती है, जिसे हम बोलते हैं testa and tegmen. Then food reserve may occur in endosperm और cotyledon part of the embryo. Food कहाँ स्टोर हो सकता है, या तो एंडोस्पर्म के अंदर या फिर खुद एम्ब्रियो के अंदर। हमने कल भी बात पढ़ी थी ये कि जो फूड एंडोस्पर्म लेता है कुछ से प्लांट पार्ट से, तो एम्ब्रियो के डेवलप होने के बाद जो फूड एंडोस्पर्म ले रहा है, या तो फूड एंडोस्पर्म के अंदर स्टोर हो जाए या फिर एम्ब्रियो के अंदर भी स्टोर हो सकता है। Embryo has an axis called tigellum. अब नेक्स्ट हम पार्ट पढ़ते हैं, तो पीछे पढ़ा कि सीड की कोट कौन कौन सी होती है। सीड के बाहर दो कोटिंग होती है, टेस्टा और टेगमेन की, आउटर टफ टेस्टा और इनर थिन टेगमेन। आउटर होती है टफ होती है, थिक होती है, मोटी सी होती है टेस्टा, और अंदर वाली थिन पतली होती है टेगमेन नाम की। उसका क्या पढ़ा हमने कि इसके अंदर एक एम्ब्रियो एक्सिस होती है, सीड के अंदर क्या होती है, एक एम्ब्रियो एक्सिस होती है, जिसे हम क्या बोलते हैं, टीजेलम बोल रहे हैं, टीजेलम। उसके अंदर क्या है कि one end of embryo axis और टीजेलम बियर्स रेडिकल और फ्यूचर रूट, और सेकेंड एंड पे क्या होता है, प्लूम्यूल या फिर फ्यूचर शूट। यानी कि जो ये रेडिकल एक्सिस दिखाया गया हमें, इसमें क्या होता है, इसका एक पार्ट क्या बना रहा है, प्लूम्यूल यानी कि फ्यूचर शूट, जहाँ से हमारा फ्यूचर में स्टेम बनेगा, शूट बनेगा, और एक एंड क्या बनाता है, रेडिकल, जहाँ से क्या बनेगा, फ्यूचर रूट बनेगी यहाँ से। ठीक है, तो एक्सिस पे दो एंड हैं, एक एंड पे क्या लगा हुआ है, रेडिकल पार्ट है जहाँ जहाँ से फ्यूचर रूट निकलेंगी, और एक एंड पे क्या है, प्लूम्यूल है, जो कि आगे जाके क्या बनाएगा, स्टेम या शूट बनाता है। Then plumule is often surrounded by a small few small leaf primordia. जो प्लूम्यूल पार्ट है यहाँ पे क्या लगा होता है, कई बार छोटे लीफ टाइप, लीफ टाइप में कुछ लगा होता है, जिसे हम बोलते हैं लीफ प्राइमोर्डिया।
On the embryo axis is present a cotyledonary node. यहाँ पे क्या होता है, किसी एम्ब्रियो एक्सिस पे एक नोड प्रेजेंट है जिसे हम बोलते हैं कोटिलिडनरी नोड, यानी कि यहाँ पर जिस पॉइंट से एम्ब्रियो एक्सिस के जिस पॉइंट से दोनों कोटिलिडन अटैच होते हैं उसे हम क्या बोलते हैं, कोटिलिडनरी नोड। और उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आता है कि इस नोड और प्लूम्यूल के बीच में जो डिस्टेंस होता है उसे हम क्या बोलते हैं, उसे हम बोलते हैं एपिकोटाइल। ठीक है, the area between, आपको गिवन भी है, the area of embryo axis between cotyledonary node and plumule is called epicotyl, while the area between cotyledonary node and radicle is called hypocotyl. तो जो एरिया नोड और किसके बीच में है, प्लूम्यूल के बीच में है, वो कौन सा एरिया है, एपिकोटाइल। और नोड और किसके बीच में, रेडिकल के बीच में कौन सा एरिया होगा, हाइपोकोटाइल होता है। Under favourable condition seed absorb water. जिस टाइम पर कंडीशंस फेवरेबल हैं, हमने सीड कहाँ बोया, मिट्टी के अंदर बोया, तो क्या करता है, सीड पानी एब्जॉर्ब करता है, क्योंकि हम पानी देते हैं सीड के अंदर, तो पानी को एब्जॉर्ब किया सीड ने। उसके बाद क्या होता है, सीड की आउटर कोट जो हार्ड होती है वो क्या हो जाएगी, ब्रेक हो जाएगी। फिर क्या होगा, जो सीड के अंदर एम्ब्रियो एक्सिस थी, जिसके पास रेडिकल प्लूम्यूल पार्ट थे, वो रेडिकल प्लूम्यूल पार्ट ग्रो करेंगे। रेडिकल से क्या बनेगा, रूट सिस्टम, क्योंकि रेडिकल कहाँ पास हो जाएगी, रेडिकल जो है डाउनवर्ड ग्रो करेगी, सोइल के अंदर ग्रो करेगी और क्या बनाएगी, रूट सिस्टम बनाएगी। और जो प्लूम्यूल पार्ट है वो कहाँ आएगा, सोइल के अबोव आएगा और ग्रो करेगा, क्या बनाएगा, शूट सिस्टम, स्टेम वाला पार्ट बनाएगा। The germinating seed is now converted into seedling. तो जब एक सीड में से, जो सीड के अंदर से रेडिकल पार्ट से रूट निकल जाए और शूट पार्ट से, प्लूम्यूल पार्ट से शूट निकल जाए, इसे हम बोलते हैं सीडलिंग। तो अब सीड किसमें कन्वर्ट हो चुका है, सीडलिंग में कन्वर्ट हो चुका है। Then एक ओवरव्यू करते हैं हम किसके बारे में, इंटरनल के बारे में, स्ट्रक्चर के बारे में सीड का। कि सीड के बाद दो कोटिंग होती है, testa, tegmen, outer testa, inner tegmen. The whole interior of the occupied by embryo. Seed के अंदर क्या भरा होता है, एम्ब्रियो भरा होता है। The embryo has a short embryo axis और टिजेलम। The two large broad yellow coloured cotyledon. Yellow colour क्यों बोला कि यह बात किसकी हो रही है, ग्राम सीड की, चने की बात हो रही है। तो यहाँ पे जो कोटिलेडन होंगे कैसे होंगे, येलो कलर होंगे, येलो कलर के। Are attach to the middle of embryo axis by a narrow short stalk. तो नैरो स्टॉक, स्टॉक के से क्या होते हैं, दोनों कोटिलेडन आपस में क्या है, अटैच होते हैं। दे कंटेन रिजर्व फूड। इसमें क्या भरा होता है, इसमें फूड भरा होता है। Tip of embryo axis toward the micropylar end is radicle और फ्यूचर रूट। तो जो चीज माइक्रोपाइल की तरफ है, माइक्रोपाइल क्या पढ़ा था हमने कल, हमारे एम्ब्रियोसैक के अंदर फ्लावर का पार्ट होता है, फीमेल पार्ट, उसमें एम्ब्रियोसैक था। एम्ब्रियोसैक में एक पोर होता है जहाँ से पोलन ट्यूब एंटर करती है और एग तक पहुँचती है, इसे हम बोलते हैं माइक्रोपाइल। उस पोर को बोलते हैं माइक्रोपाइल। और जिस तरफ माइक्रोपाइल है उसे बोलेंगे माइक्रोपाइलर एंड, और सेकंड को बोलते हैं चिलेजल एंड। ठीक है, तो हम यहाँ पढ़ रहे हैं कि Tip of embryo axis toward the micropylar end is radicle और फ्यूचर रूट। तो माइक्रोपाइल की तरफ़ क्या ग्रो करता है हमेशा? रेडिकल। यहाँ से क्या बनेगी? हमेशा रूट बनती है, ठीक है। माइक्रोपाइल एंड से क्या बनेगी? रूट बनेगी रेडिकल से। The other end of embryo axis is the plumule और फ्यूचर शूट। तो अदर सेकंड एंड रह गया हमारे, या क्या बनेगा? शूट बनेगा, स्टेम वाला पार्ट बनाएगा। It bear small leaf primordia, इसके ऊपर क्या लगे होते हैं? कोई स्मॉल स्मॉल लीफ लगी होती है। और ग्राम सीड कैसा होता है? डाइकोटिलेडनस, यानी कि ग्राम सीड में क्या होते हैं? दो सीड के अंदर दो कोटिलेडन होते हैं और नॉन एंडोस्पर्म, इसके अंदर जो है एंडोस्पर्म नहीं होता। कल हम पढ़ेंगे रिप्रोडक्शन इन ह्यूमन बीइंग। आज के लिए बस यहीं तक।